नमस्कार दोस्तों, kamai ke mauke YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं बारिश के मौसम में कैसे करें खीरे की उन्नत खेती। दोस्तों, आज अधिकतर उन्नत किसान सब्जियों की खेती करके अधिक से अधिक लाभ ले रहा है। खीरे की खेती भी इनमें से एक है जो किसानों के लिए काफी फायदेमंद साबित हो रही है। बाजार में खीरे की अधिक मांग बने रहने के कारण खीरे की खेती किसान भाइयों के लिए बहुत ही लाभदायक है। खीरे का उपयोग खाने के साथ सलाद के रूप में बढ़ता ही जा रहा है, जिससे बाजार में इसकी कीमतें भी लगातार बढ़ रही हैं। इसके साथ ही खीरे की खेती रेतीली भूमि में अच्छी होती है। ऐसे में किसान भाइयों के पास जो ऐसी भूमि है जिसमें दूसरी फसलों का उत्पादन अच्छा नहीं होता है, उसी भूमि में खीरे की खेती से अच्छा उत्पादन लिया जा सकता है। यह हर प्रकार की भूमियों में जिनमें जल निकास का सही रास्ता हो, उगाया जाता है। अच्छी उपज के लिए जीवांश पदार्थ युक्त दोमट भूमि सबसे अच्छी होती है। इसकी फसल जायद और वर्षा में ली जाती है। अत उच्च तापक्रम में अच्छी वृद्धि होती है। यह पाले को नहीं सहन कर पाता, इसलिए इसको पाले से बचा कर रखना चाहिए। दोस्तों, आइए अब जानते हैं खीरे की उन्नतशील किस्मों के बारे में। पंजाब नवीन। पंजाब नवीन खीरे की अच्छी किस्म है। इस किस्म में कड़वाहट कम होती है और इसका बीज भी खाने लायक होता है। इसकी फसल 70 दिन में तुड़ाई लायक हो जाती है। इसकी औसत पैदावार 40 से 50 कुंतल प्रति एकड़ तक होती है। हिमांगी, जापानी लॉन ग्रीन, जोवाइंट सेट, पुना खीरा, पूसा सहयोग, शीतल, फाइन सेट, स्टेट 8, खीरा 90, खीरा 75, हाइब्रिड एक व हाइब्रिडो, कल्याणपुर हरा खीरा इत्यादि प्रमुख है। दोस्तों, इसके अलावा खीरे की प्रमुख प्रजातियां निम्नलिखित है। हिमांगी, जापानी लॉन ग्रीन, जोवाइंट सेट, पुना खीरा, पूसा सहयोग, शीतल, फाइन सेट, स्टेट 8, खीरा 90, खीरा 75, हाइब्रिड एक व हाइब्रिडो, कल्याणपुर हरा खीरा इत्यादि प्रमुख है। दोस्तों, अब बात करते हैं खेत की तैयारी के बारे में। खीरे की फसल के लिए खेत की कोई खास तैयारी करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, क्योंकि इसकी फसल के लिए खेत की तैयारी भूमि की किस्म के ऊपर निर्भर होती है। बलुई भूमि के लिए अधिक जुताई की आवश्यकता नहीं होती, 2 से 3 जुताई से ही खेत तैयार हो जाता है। जुताई के बाद खेत में पाटा लगाकर क्यारियां बना लेनी चाहिए। भारी भूमि की तैयारी के लिए अधिक जुताई की आवश्यकता पड़ती है। बगीचों के लिए भी यह फसल उपयोगी है, जो कि आसानी से बुआई की जा सकती है। दोस्तों, बात करते हैं खेत की बिजाई के बारे में। खीरे की फसल के लिए खेतों में बिजाई का समय सही समय जून जुलाई है। दोस्तों, अब बात करते हैं बीज की मात्रा के बारे में। दोस्तों, 1 किलो प्रति एकड़ पर्याप्त रहेगा। दोस्तों, अब बात करते हैं बिजाई के ढंग के बारे में। बीज को 2.5 मीटर की चौड़ी बेड पर 2-2 फुट के फासले पर बोया जा सकता है। खीरे की बिजाई उठी हुई मेड़ों के ऊपर करना ज्यादा अच्छा है। इसमें मेड़ से मेड़ की दूरी 1 से 1.5 मीटर रखते हैं, जबकि पौधे से पौधे की दूरी 60 से मीटर रखते हैं।
बिजाई करते समय एक जगह पर कम से कम दो बीज लगाएँ। दोस्तों, अब बात करते हैं खाद तथा उर्वरक की उचित मात्रा के बारे में। खीरे की अच्छी फ़सल के लिए खेत की तैयारी करते समय ही छह टन गोबर की अच्छी तरह सड़ी खाद खेत में जुताई के समय मिला दें। 20 किलोग्राम नाइट्रोजन 12 किलोग्राम फास्फोरस व 10 किलोग्राम पोटाश की मात्रा खीरे के लिए पर्याप्त रहती है। खेत में बिजाई के समय एक टीन नाइट्रोजन, फास्फोरस की पूरी मात्रा तथा पोटाश की पूरी मात्रा डाल दे। बची हुई नाइट्रोजन को दो बार में बिजाई के एक महीने बाद व फूल आने पर खेत की नालियों में डालकर मिट्टी चढ़ा दें। दोस्तों, अब बात करते हैं खेत की सिंचाई के बारे में। बरसात में ली जाने वाली फ़सल के लिए प्राय सिंचाई की आवश्यकता कम ही पड़ती है। यदि वर्षा लंबे समय तक नहीं होती है तो सिंचाई कर देनी चाहिए। बेलों पर फल लगते समय नमी का रहना बहुत ज़रूरी है। अगर खेत में नमी की कमी हो तो फल कड़वे भी हो सकते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं खरपतवार नियंत्रण की। किसी भी फ़सल की अच्छी पैदावार लेने के लिए खेत में खरपतवारों का नियंत्रण करना बहुत ज़रूरी है। इसी तरह खीरे की भी अच्छी पैदावार लेने के लिए खेत को खरपतवारों से साफ़ रखना चाहिए। इसके लिए बरसात में तीन से चार बार खेत की निराई गुड़ाई करनी चाहिए। दोस्तों, अब बात करते हैं तुड़ाई और उपज के बारे में। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं तुड़ाई के बारे में। बीज बुवाई के ठीक दो महीने बाद फ़सल तैयार हो जाता है और फ़सल के तैयार हो जाने पर दो महीने तक बचकर तीन से चार दिन के अंतराल में फलों की तुड़ाई करें। अब बात करते हैं उपज की। एक हेक्टेयर में खीरे की खेती से कुल 100 से 120 क्विंटल तक फ़सल की उम्मीद की जा सकती है। दोस्तों, कैसी लगी वीडियो? पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और सब्सक्राइब करें kamai ke mauke यूट्यूब चैनल ताकि हमारी अगेन आने वाली लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुँच सके। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।